नमस्ते दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसे BUSINESS के बारे में बताने जा रहा हूँ। उस BUSINESS को आप मात्र 500 से 1000 रुपये में स्टार्ट कर सकते हो। ज़्यादा कुछ पैसा नहीं, मतलब 500 से 1000 रुपये के अंदर आप एक BUSINESS स्टार्ट कर सकते हो। और उस BUSINESS की इतनी ज़्यादा डिमांड है, इसकी बड़ी-बड़ी कंपनियाँ भी उतर गई उस BUSINESS के अंदर और अच्छा खासा पैसा कमा रही। आप ये देखो, कोई रॉ मटेरियल 5 रुपये से 10 रुपये किलो के हिसाब से आता है, उसी रॉ मटेरियल को वो प्रोसेसिंग कर कुरा के 300 रुपये किलो, दो सौ, ढाई सौ रुपये किलो के हिसाब से बेच दे रही है। और इस काम को बड़ी-बड़ी कंपनियां करके अच्छा खासा पैसा कमा रही, मोटा पैसा, लाखों करोड़ों रुपए कमा रही है। और इसी काम को आजकल बहुत सारे छोटे-मोटे व्यापारी भी करने लगे, वो भी अच्छा खासा पैसा कमाने लग गए। और दोस्तों मैं आपको इसमें बताऊंगा आपको सस्ते से सस्ता रॉ मटेरियल कहाँ से खरीदना है और अच्छी खासी कीमत में किस जगह पर बेचना है, कौन से मार्केट में बेचना है, किस जगह पर बिकेगा वो प्रोडक्ट आप जो बनाओगे, तो पूरी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों आपको इस BUSINESS में शुरुआत में 500 से 1000 रुपये लगाने हैं। अगर आपके पास ज़्यादा कुछ पैसे भी है लेकिन फिर भी आप ज़्यादा पैसे मत लगाना है, क्योंकि आपका ये शुरुआती BUSINESS है। इस BUSINESS के अंदर जैसे जैसे आपका प्रोडक्ट बिकता रहेगा, जैसे जैसे आप पैसे लगाते रहना, बाद में मशीन वगैरह खरीदते लेना। दोस्तों मैं आपको इसमें बता रहा हूँ आलू Chips making business के बारे में। दोस्तों अगर आपको ये BUSINESS पता भी है लेकिन फिर भी 2 से 4 मिनट की वीडियो सुन लो ना एक बार, क्या पता अगर आप इस BUSINESS को नहीं करना चाहते हो और मैं आपको कुछ ऐसे ऐसे पॉइंट बता दूँ उससे आप इस BUSINESS को कर लो, क्योंकि 500 से 1000 रुपये में आपका ये BUSINESS स्टार्ट हो जाएगा। आपको कोई बड़ी मशीन वगैरह परचेस करने की जरूरत नहीं है। दोस्तों इस BUSINESS के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है आलू, और आपको आलू कहाँ से खरीदने इस चीज़ को एक बार ध्यान से सुनो। आपको अगर आप आलू खरीदते हो आपके सब्जी मंडी से तो आपको महंगे आलू मिलेंगे, और वही आलू अगर आप बड़ी सब्जी मंडी से खरीदते हो तो भी आपको महंगे मिलेंगे। आपको क्या करना है, अगर आपको ये BUSINESS स्टार्ट करना है तो सुबह जल्दी जाना होगा सब्जी मंडी में, और वहाँ पर जो ट्रक वगैरह आते हैं, किसान लोग ट्रक वगैरह में आलू लेके आते हैं मंडी में बेचने के लिए, तो आपको वहाँ पर उनसे 2-4 बोली, जैसे आपको जितनी जितनी क्वांटिटी में BUSINESS स्टार्ट करना है उस हिसाब से उनको आलू ले लेना है। क्योंकि अगर आप मंडी से खरीदोगे बड़ी मंडी से तो वहाँ पर आड़त लगती है, और अगर आप वहाँ से किसान से डायरेक्ट ले लोगे तो आपको सस्ते आलू मिल जाएंगे, आपको आराम से बहुत ज़्यादा सस्ते आलू मिल जाएंगे। उन आलू को आप घर पर ले आओ और घर पर लाने के बाद उनको आप धो लो, बढ़िया साफ कर लो उसको पानी वानी में। उसके बाद जो अभी आपको स्क्रीन पे मशीन आ रही है, इस तरीके की आप मशीन आराम से 200 से 400 रुपये के हिसाब से आप मार्केट में खरीद सकते हो। देखो ज़्यादा बड़ी मशीन खरीदना नहीं इस BUSINESS के अंदर, आपको आपको क्या करना है, छोटे मशीन खरीदना है जो अभी स्क्रीन के ऊपर आ रही है। इस तरीके की मशीन आप आराम से 200 से 400 500 रुपये के हिसाब से आराम से खरीद सकते हो। और इस मशीन के अंदर आपको स्लाइसेस बनाने है, आलू को घिसना है, आपको चिप्स बनाने हैं आलू के बहुत सारे, जितने भी आप जितने भी क्वांटिटी में आप आलू लाओगे उन आलू के चिप्स बना लो आप। फिर उन चिप्स को बनाने के बाद आप ये देखना टेस्ट क्यों नहीं आता आलू के चिप्स के अंदर, वो क्या करते हैं आलू को सुखाते सुखा देंगे 10 दिन 15 दिन 20 दिन, इस हिसाब से सुखाते रहते हैं। फिर जब बड़ा सूख जाता है उसके बाद में निकालते हैं। आपको ये गलती नहीं करनी। आपको क्या करना है, आपने जैसे आलू के चिप्स बनाए, उन चिप्स को बनाने के बाद में आपको वो जो पानी होगा उसको हल्का हल्का सुखा लो, ज़्यादा सुखाना नहीं है आपको, हल्का हल्का सुखा लो उस पानी को। उसके बाद में जो उसके अंदर नमी वमी पूरी निकल जाए ना उसकी, उसके बाद में आपको हाथों हाथ फ्राई करना है। देखो अगर आप उसको हाथों हाथ फ्राई नहीं करोगे तो उसमें वो टेस्ट नहीं आ पाएगा, वो क्वालिटी नहीं आ पाएगी जो मार्केट में चिप्स आ रहे हैं। आपको क्या करना है, आलू को फ्राई करना है हाथों हाथ। आपने इधर तो आप आलू के चिप्स बना रहे हो, चिप्स बनाने के बाद थोड़ा बहुत सुखा लो उसको, जो मान लो पंद्रह बीस मिनट या एक दो घंटा सुखाने के बाद उसको हाथों हाथ तेल में फ्राई करो। फ्राई करने के बाद उसमें नमक मिर्ची डाल दो। नमक मिर्ची डालने का एक तरीका होता है, आप हर तरीके से डालोगे तो उसमें वो टेस्ट नहीं आ पाएगा। आपको यूट्यूब पर सर्च करना है कि किस तरीके का मसाला क्रिस्पी टेस्ट आता है, उसमें आपको बता देगा भाई आपको ये ये मसाले डालने हैं, उससे बहुत अच्छा टेस्ट बन जाता है। उस तरीके की आपको लाल मिर्च वगैरह ऐसा कुछ वो टेस्ट बनाकर उस चिप्स के ऊपर डालने और उनको छोटे छोटे पैकेट के अंदर बेचना है मार्केट में। अब आप बोले कि पैकेट कौन से छपवाएँ, तो छपवाने की ज़रूरत नहीं। आपने देखा होगा ट्रांसपेरेंट थैली आती है, उस ट्रांसपेरेंट थैले में आप पाँच पाँच दस दस रुपये के पैकेट बनाकर मार्केट में दे सकते हो और अच्छी खासी कीमत पर बिकते हैं। आप पाँच रुपये का पैकेट बना दो, दस रुपये का पैकेट बना दो, बीस रुपये के पैकेट बना दो, इस तरीके से आप पैकेट बनाकर मार्केट में दे सकते हो और आपके आलू का BUSINESS अच्छा खासा जम जाएगा अगर आप ढंग से करते हो तो। इसमें आपका कुछ भी नुकसान नहीं अगर आप अच्छे से करते हो तो। ये BUSINESS में लोग बाग लाखों करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, क्योंकि ये एक ऐसा BUSINESS है जिसमें आपको कुछ भी नुकसान नहीं अगर आप ढंग से करते हो, क्योंकि पाँच रुपये का माल आप आराम से दो सौ, तीन सौ, चार सौ रुपये में बेच दोगे तो इससे बड़ा क्या है, आप कितना गुना प्रॉफिट कमा रहे हो इतनी सस्ती चीज़ का।